Anuradha Vedic astrology में आप सबका अभिनंदन। आज हम बात करेंगे कुम्भ राशि पर। देखेंगे कि कुम्भ राशि को हम प्रैक्टिकली कैसे डिकोड कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले आप सबका धन्यवाद कि आपने हमारे यूट्यूब और Spotify चैनल्स को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब किया। आपने वहाँ अपने सुझाव, अपने कमेंट्स लिखे। यदि आपने हमें लाइक, शेयर, सब्सक्राइब नहीं किया है तो याद से करिए और अपने सुझाव, अपने कमेंट्स भी लिखना मत भूलिए। बेल आइकन याद से दबाइएगा ताकि आपको अपडेट्स निरंतर मिलती रहें। तो चलिए बात करते हैं कुम्भ राशि की। यदि आपने कभी किसी कुंभ लग्न वालों को देखा है या कुम्भ राशि जिसका बहुत स्ट्रांग है वो आपने उन लोगों को देखा है, तो आप देखेंगे कि उनके आसपास एक साइन ऑफ मिस्ट्री होती है। वो बहुत जल्दी बहुत कुछ बाहर नहीं बताते, नहीं निकालते। वो सुनने में बहुत अच्छे होते हैं। क्यों? यदि कुंभ की बात की जाए तो कुंभ का अर्थ होता है मटका, और दूर से हमें ये मालूम ही नहीं पड़ता कि कोई मटका कितना भरा है या कितना खाली। तो उस व्यक्ति के पास क्या है डिपेंड करता है कि वो कौन से भाव में आपका, आपकी कुम्भ राशि पड़ रही है। यदि वो किसी के एकादश भाव में कुम्भ राशि पड़ रही है तो आपको मालूम ही नहीं पड़ेगा कि इस व्यक्ति की मंथली इनकम क्या है, कैसे, क्या वो कमाते हैं या कमाती है, या उस, उसके पैसे कितने जमा हो रहे हैं, ये सब कुछ आपको नहीं मालूम पड़ेगा। क्यों? क्योंकि वो एक मिस्ट्री रखने में विश्वास रखते हैं उस एरिया के बारे में। अब यदि किसी का कुम्भ राशि अष्टम भाव में आ गया तो वो व्यक्ति जो है वो किसी के सामने ये नहीं बताते हैं कि वो क्या रिसर्च कर रहे हैं, उनके मन में क्या उधेड़बुन चल रही है, उनको क्या प्रॉब्लम्स है लाइफ में, क्योंकि अष्टम भाव आपके लाइफ की चेंजेस को बताते हैं। तो आप उनके चेहरे से, उनके हाव भाव से ये सारी चीज़ें नहीं समझ पाएंगे। किसी के लिए यदि ये तृतीय भाव हो गया, तृतीय भाव आपके वक्ता होने का, आपके करेज का भाव है, तो ऐसे व्यक्ति जो हैं उनका करेज बहुत बाद में मालूम पड़ता है लोगों को कि हाँ अरे वो तो ये भी कर सकते हैं, वो तो ये भी कर सकते हैं, क्योंकि आपके हाउस ऑफ अकम्प्लिशमेंट में से भी, यानी कि आपकी कौशलता का भी एक भाव है, तो ये आपके धैर्य का भाव है। वो लोगों को बहुत धीरे से, बहुत बाद में मालूम पड़ता है, क्योंकि ऐसे लोग अपनी ये सारी बातें जो हैं वो गोपनीय रखते हैं या लोगों के सामने बहुत जल्दी उजागर नहीं करते। जब हम जब हम aquarius sign की बात करते हैं या उनके लॉर्ड्स की बात करते हैं कि उनके स्वामी कौन हैं, तो बोला जाता है कि एक्वेरियस या कुम्भ राशि के दो स्वामी हैं, शनि और राहु। दोनों में बहुत विपरीत आत्मक बातें हैं या बहुत ऑपोजिट्स हैं, क्योंकि एक तरफ शनि है जो बहुत डिसिप्लिन्ड है, समय अनुसार काम करते हैं, समय के बहुत पाबंद हैं, बहुत अच्छी एडमिनिस्ट्रेटिव एबिलिटी है, चीज़ों को देख परख के काम करते हैं। वो हमें एक दायरा देते हैं कि व्यक्ति को एक दायरे में काम करना चाहिए और मेहनत से काम करनी चाहिए। और वही है दूसरी तरफ राहु, <clears throat> जो ट्रेडिशन में बिलीव ही नहीं करते, जो बिलीव करते हैं कि हमें कुछ नया चाहिए। राहु बहुत इंटेलिजेंट है, आपको ये बात माननी पड़ेगी कि उनमें दूरदर्शिता भी है, उनमें किसी भी चीज़ को प्रोब करने की, किसी भी चीज़ को डीप तक जाने की, उसके पीछे का कारण ढूंढने का और बिना किसी को बताए कि मैं ये काम कर रहा हूँ, ये सारी जो चीज़ें हैं वो राहु में एबिलिटी है। राहु में एक्सपीरियंस करने की एबिलिटी है और एक्सपेरिमेंट, जिसके कारण व्यक्ति आगे बढ़ सकता है। आपको आगे बढ़ना है, आपको आगे के बारे में जानना है, तो ये एक्वेरियस जो साइन है वो बहुत फ़ायदेमंद होता है या वो बहुत आपको इच्छा देता है या आपको तीव्रता से आपको आगे बढ़ाने की शक्ति भी देता है। तो आप यदि फ्यूचर ओरिएंटेड हैं, आपको मालूम पड़ेगा कि ये साइन एक्वेरियस आपका बहुत स्ट्रांग है, क्योंकि ये वायु का भी तत्व है। वायु आपकी सोच, आपकी थॉट प्रोसेस को बताता है और फ्यूचर ओरिएंटेशन आप किस तरह से करते हैं, अपना क्या सोच रहे हैं, आपका क्या विचार है और आप कहाँ क्या लगाना चाह रहे हैं, वो सारी चीज़ें हैं। यहाँ मैं आपको एक एग्जाम्पल दे देती हूँ। यदि आप नरेंद्र मोदी जी का चार्ट लेंगे तो नरेंद्र मोदी जी के चार्ट में ये aquarius sign जो है वो चतुर्थ भाव में बैठता है। तो चतुर्थ भाव आपके देश, आपकी माता, आपके जो घर है उसके बारे में बताता है, क्योंकि उनका वासुदेव कुटुंब वाला भी एटीट्यूड है और साथ ही अपने देश को लेके वो बहुत पॉजेसिव हैं। तो आप देखेंगे कि वो जब भी अपने देश के लिए कुछ नीतियों का निर्माण करते हैं या कुछ नीतियों के साथ जाते हैं तो वो हमेशा ये सोचते हैं कि फ्यूचर में ये हम लोगों के लिए किस तरह का फ़ायदा लाएगा। चाहे आप उसको पे पोर्टल्स बोलिए, जहाँ पेटीएम, जी पे आदि ये सारी चीज़ें बहुत आजकल फ्यूचरिस्टिक मेथड्स ऑफ पेमेंट बोलिए, या आप उसको बोलिए कि अपने देश के लिए हम जो कुछ गतिविधियां कर रहे हैं या हम अपने देश के प्रति कुछ संविधानों में चेंजेस कर रहे हैं, वो सारी चीज़ें उनके मन में एक फ्यूचरिस्टिक एटीट्यूड को लेकर ही है। क्योंकि हमें यहाँ ये भी देखना है कि गुरु जो फिफ्थ हाउस का लॉर्ड है और सेकंड हाउस का लॉर्ड है, फिफ्थ हाउस आपको क्राइसिस मैनेजमेंट देता है। तो आप आगे की सोच के, aquarius sign में बैठा हुआ है, आपको आगे की सोच दे रहा है, आपको फ्यूचर विजन दे रहा है, आप आगे की सोच के क्राइसिस मैनेजमेंट कर रहे हैं, आप धन इकट्ठा कर रहे हैं या अपने देश का गौरव, क्योंकि सेकंड हाउस आपको सम्मान, मान, आपकी इज्जत, आपका संस्कार भी बोलता है। तो फ्यूचर में आपका देश का गौरव किस प्रकार होना चाहिए, वो जो उनकी थॉट प्रोसेस है वो उससे काम कर रहे हैं। जब भी हम चार्ट एनालाइज करते हैं हमें राशि लेना बहुत ज़रूरी है। फिर हम ग्रह वहाँ बैठा हुआ लेते हैं, फिर हम साथ में ये भी लेते हैं कि वो कौन से नक्षत्र में बैठा है, उससे हमारा जो पूरा एनालिसिस है वो बहुत पिन पॉइंट होकर बाहर निकलता है। आगे बढ़ते हैं और हम देखते हैं कि यदि अब मैंने आपको वो मोडालिटी बताया, मैंने बोला कि ये दो रूलर्स है और एक और चीज़ है कि ये फिक्स्ड साइन है। तो एक बार इन लोगों ने कुछ सोच लिया, एक बार इनके दिमाग में कुछ आ गया, तो वो उससे बहुत ज़्यादा घूमते फिरते नहीं हैं, वो बहुत ज़्यादा चेंज नहीं करते अपने एटीट्यूड को। क्यों? क्योंकि वो उनको हेल्प, उन, उनको लगता है कि उनकी वो जो सोच है सही है। लेकिन इतना होने के बाद भी इनमें जेनरोसिटी ऑफ द स्पिरिट है, क्योंकि ये लोगों के साथ बांटना चाहते हैं। ये जो गणतंत्र की जो भावना है उसके साथ रहना चाहते हैं। साम्राज्य, मुझे अपना एक साम्राज्य बनाना है, मुझे अपना नाम आगे रखना है, ऐसा नहीं है। मैं दूसरों के लिए भी कहाँ हेल्प हो सकता है वो भी देखूं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये हम देखेंगे बीवी रमन जी के चार्ट से। तो बीवी रमन जी के चार्ट में आप देखिए कि उनका लग्न जो है वो aquarius या कुम्भ राशि में आता है। और बीवी रमन जी ने ज्योतिष की विद्या को देश विदेश में फैलाया है। उन लोगों उनने उन्होंने ये विद्या जो है एक छोटे से समुदाय से लेकर अपने देश में भी इंग्लिश के बुक्स में उन्होंने लिखा, इंग्लिश में लिखा बुक्स को, और बाद में उन्होंने इस विद्या को वेस्टर्न वर्ल्ड से भी परिचित करवाया, ताकि वेस्टर्न वर्ल्ड भी हमारी इस विद्या पर, जिसे हम कहें लट्टू हो, और हमारे जो संस्कारों के प्रति उनका एक रुझान बने।
एक्वेरियस लग्न वालों के लिए या aquarius sign में जो ग्रह बैठा हुआ है, या एक्वेरियस के लिए बहुत ज़रूरी है कि निरंतर जीवन में चेंज लाता रहे, क्योंकि परिवर्तन वो जानते हैं, जीवन का नियम है और फ्यूचर जो है वो प्रेजेंट से चेंज होकर ही आता है। तो जो ग्रह आपका यहाँ बैठा है उसकी क्वालिटीज़ में आप धीरे-धीरे करके यदि इजाफा करेंगे, चेंज करेंगे, तो आप देखेंगे कि वो प्लैनेट आपके लिए बहुत स्मूथ रिजल्ट्स देगा। इसी तरह हम किसी भी चार्ट को प्रैक्टिकली बहुत अच्छे से समझ सकते हैं, देख सकते हैं और चार्ट घुमा घुमा के यदि हम पढ़ेंगे तो हमें बहुत सारी चीज़ें अपनी लाइफ की बहुत अच्छे से समझ आएगी। फिर मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।
बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको वीडियोस की अपडेट मिलती रहे। हमारे वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें, उन पर कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।